क्या अमेरिका का f 22 होजाएगा कबाड़? जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना। आज हम देखेंगे कि क्या f 22 जो कि अमेरिका का सबसे शक्तिशाली फाइटर एयरक्राफ्ट में से एक है, वो क्या कबाड़ बन जाएगा। दोस्तों, बात ऐसी है कि पेंटागन की तरफ से एक अरब डॉलर की रकम को बचाने के लिए फाइटर जेट f 22 को रिटायर करने का फैसला किया गया है। ये जेट काफ़ी पुराने पड़ चुके हैं और ऐसे में इन्हें अपग्रेड करने में अच्छी खासी रकम खर्च हो जाएगी। अमेरिका का रक्षा विभाग चाहता है कि अपग्रेड पर जो रकम खर्च हो उसको कहीं और उपयोग में लाया जाए। इस जेट को जापान को सौंप देना चाहिए। जापान अमेरिका का पुराना साथी है और वह इस जेट को खरीदना चाहता है। इजराइल की तरह ही जापान को इन जेट्स की काफ़ी ज़रूरत है और कई बार इन्हें खरीदने की इच्छा जता चुका है। इन्हें रिटायर करने की क्या ज़रूरत है जब इनका एक प्रभावी प्रयोग किया जा सकता है। इन्हें रिटायर करना मतलब एक बड़ी गलती करने जैसा है। f 22 raptor जो कि एक प्रशांत महासागर में बड़ा रोल निभा सकते हैं, साथ ही यह चीन की तरफ से आने वाली हर चुनौती का सामना करने में भी सक्षम है। अगर ये जेट सर्विस से हटाए जाते हैं तो करीब दो दर्जन f 22 को एरिजोना के Davis Monthan air force base पर कबाड़ की तरह रखा जाएगा। यहाँ पर सूरज की तेज रोशनी में ये खराब हो जाएंगे। इससे बेहतर है कि इन्हें जापान को सौंप दिया जाए ताकि वो इनका प्रभावी तरह से इनका उपयोग कर सके। इन फाइटर एयरक्राफ्ट को जापान को देने के भी कई मायने हैं। यह फाइटर जेट चीन का सबसे बड़ा दुश्मन है क्योंकि चीन के वायुसेना के पास f 22 से होने वाले हमले से बचने के लिए कोई तरकीब नहीं है। अगर जापान को f 22 मिलते हैं तो फिर चीन इस देश की तरफ आंख उठाने से पहले दो बार सोचेगा। अगर ताइवान या फिर जापान के सेंकाकू द्वीप पर चीन हमला करता है तो इस जेट की मदद से जापान पल भर में उसे धूल चटा सकता है। अगर बात करें हम इस फाइटर एयरक्राफ्ट की कीमत की तो ये काफ़ी महंगा जेट है। साल 2005 में ये जेट अमेरिकी वायुसेना का हिस्सा बना था। उस समय इसकी कीमत 120 लाख डॉलर थी। आज के समय ये आंकड़ा एक सौ बयासी लाख डॉलर तक पहुंच गया है। एक फाइटर जेट की कीमत research और डेवलपमेंट के बाद 2005 में 333 लाख डॉलर पहुंच गई थी। साल 2022 में ये आंकड़ा 507 मिलियन डॉलर का है। ऐसे में दो दर्जन f 22 की कीमत 12.3 अरब डॉलर है। वायुसेना की तरफ से ये बात मानी गई है कि इन्हें अपग्रेड करने में कम से कम एक अरब डॉलर का खर्च आएगा। अगर बात करें इस फाइटर एयरक्राफ्ट की खूबियों की तो आज भी एक सर्वश्रेष्ठ फाइटर जेट माना जाता है। इस जेट में काफ़ी फ़ायदे हैं और यह एफ थर्टी फाइव की तुलना में काफ़ी सस्ता है। f 22 की छोटी रडार दुश्मन को चकमा देने में कारगर है। इसके अलावा ये fighter jet F thirty five की तुलना में ज़्यादा आसानी से टर्न कर सकता है। इसमें लगे दो इंजन इसे बहुत शक्तिशाली बनाते हैं। इसके हथियार बहुत ही ज़्यादा एडवांस हैं और साथ ही साथ ये जेट काफ़ी ऊंचाई पर आसमान में मिशन को पूरा कर सकता है। लेकिन इस जेट की कुछ कमियां भी हैं। इस जेट में एफ थर्टी फाइव की तुलना में एडवांस इलेक्ट्रॉनिक्स और कंप्यूटर्स नहीं हैं। यह जेट कुछ खास तरह के हथियारों को कैरी नहीं कर सकता, लेकिन इसके बाद भी यह दुश्मन की रडार और उनके एयर डिफेंस को पल भर में तबाह कर सकता है। हवा से हवा में होने वाले युद्ध में भी इसे सेकेंड्स में जीत हासिल हो सकती है। दोस्तों, कैसी रही आज की वीडियो comment में ज़रूर बताना। जय हिंद।